Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम एक बैंक के बारे में बात करेंगे जो कि IDFC first bank है। तो इसको सिलेक्ट करने का रीज़न क्या है, आप आखिर तक बने रहिए तो आपको पता चल जाएगा इस स्टॉक में कुछ अपॉर्चुनिटी नज़र आ रहा है, तो इसी बेसिस पे इस स्टॉक को हमने पिक किया है। तो फ्रेंड्स, अगर इस स्टॉक के बारे में बात करें, देखिए एक थर्टी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है जो कि एक बैंकिंग सेक्टर का बैंक है, और इसका जो स्टॉक का प्राइस अभी चल रहा है बिलो फिफ्टी है, जो कि फोर्टी एट पॉइंट सिक्स के करंट मार्केट प्राइस है। तो इसका अगर ऑल टाइम हाई हम देखते हैं एटी थ्री ऑल टाइम हाई है। तो इस स्टॉक में अगर हम देखते हैं अभी जो रिजल्ट आया है, तो रिजल्ट का बेसिस पे अगर हम जाके चेक करते हैं तो यहाँ पे सितंबर का लास्ट सितंबर का क्वार्टर में जो यहाँ पे रेवेन्यू था three thousand nine hundred twenty five था, अभी का जो रेवेन्यू है फोर थाउजेंड वन हंड्रेड है। तो इसी हिसाब से अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, प्रॉफिट पहले हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट था, अभी अगर यहाँ पे देखते हैं प्रॉफिट वन फिफ्टी टू करोड़ का प्रॉफिट आ चुका है। तो प्रॉफिट में बहुत बढ़िया सा ग्रोथ यहाँ पे नजर आ रहा है, जो कि लास्ट क्वार्टर में भी माइनस सिक्स थर्टी करोड़ का था, अभी वन फिफ्टी टू करोड़ का प्रॉफिट है। तो ये जो चीज़ है यहाँ पे कुछ बढ़िया सा पॉजिटिव नज़र आ रहा है। तो अगर हम देखेंगे लास्ट दो साल से यहाँ पे मार्च 2019 को माइनस उन्नीस सौ चौवालीस करोड़ है, उसके बाद में कोरोना के टाइम पे मार्च 2020 को अगर हम देखते हैं यहाँ पे अट्ठाईस सौ चौंसठ करोड़ नेगेटिव में रिजल्ट है, लॉस है। तो यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट देखते हैं अभी लॉस से प्रॉफिट में कन्वर्ट हो रहा है। तो इस हिसाब से बैंक में अगर हम बैंक में रिजर्व अगर देख लेते हैं एक बार, बैंक का रिजर्व हमेशा बढ़ते जा रहा है, इसमें रिजर्व में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे एक थर्टीन करोड़ का रिजर्व था, यहाँ पे टेन थाउजेंड करोड़ का रिजर्व है, अभी फिर से ट्वेल्व थाउजेंड का करोड़ का रिजर्व हो चुका है। तो यहाँ पे तो बोरोइंग हमें देखना नहीं होता है, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर बैंक से बैंक्स में बोरोइंग तो चेक नहीं करते हैं, क्योंकि वो डिपॉजिट लेते हैं, डिपॉजिट को यहाँ पे इंटरेस्ट में दे के मार्जिन फिर कमाते हैं। इस हिसाब से अगर हम जाके यहाँ पे इन्वेस्टर का प्रमोटर का होल्डिंग एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग thirty six point five two percentage का है, एफ आई के पास में फोर्टीन परसेंटेज का होल्डिंग है, डी आई के पास में टेन परसेंटेज का होल्डिंग है, गवर्नमेंट के पास में फोर परसेंटेज का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में थर्टी फोर परसेंटेज का होल्डिंग है। अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन की हम बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में टू परसेंट नेगेटिव रिटर्न दिया है स्टॉक ने, जो कि नाइन्टी फाइव पैसा नेगेटिव रिटर्न है। अगर इसी हिसाब से देखते हैं क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है two lakh eight sorry two crore eight lakh quantity इसमें ट्रेडेड हुआ है। तो यहाँ पे जो डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, सिक्सटी सेवन लाख डिलीवरी उठाया गया है, थर्टी टू परसेंटेज डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स। तो इसी हिसाब से अगर इस स्टॉक का अगर हम जाके एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पे चार्ट पैटर्न एक बार चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स, ये स्टॉक को सिलेक्ट करने का रीज़न क्या है एक बार मैं आपको बताना चाहूँगा। फ्रेंड्स ये सारे ड्राइंग पहले निकाल देता हूँ। फ्रेंड्स ये, ये जो पहला जो रेड कलर है, रेड कलर हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है, आप सबको मालूम होगा। अगर आपने पुराना वीडियो नहीं देखा है कैसे मूविंग एवरेज सेट करते हैं, तो यहाँ से आई बटन में भी उसका वीडियो मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पे भी इसका वीडियो मिल जाएगा, वो वीडियो जरूर देख सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो देख सकते हैं। तो जो इंपॉर्टेंट वीडियो है डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से देख के भी आप जरूर सीख सकते हैं। कल संडे है, संडे के दिन में जो सारे इंपॉर्टेंट वीडियो है, जैसे कि आप बिगनर अगर stock market में एंट्री किए हैं तो आपको कैसे चार्ट पैटर्न रीड करना है, कैसे सेटिंग करना है, वो सब आप यहीं से ज़रूर सीख सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे रेड कलर जो हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है, ये जो ब्लैक कलर है टू हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है। तो अगर इस स्टॉक का पुराना डाटा एक बार चेक कर लें फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टॉक का बहुत बड़ा यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है, तो ये रेजिस्टेंस तक अगर हम देखते हैं स्टॉक में, यहाँ पे इसका एक रेजिस्टेंस निकल करके आता है, ठीक है। इसी हिसाब से अगर अगर हम एक बार देख लेते हैं ये स्टॉक में मूवमेंट अगर एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे स्टॉक में एक बार सपोर्ट यहाँ पे लिया, उसके बाद में यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर उसके बाद में सपोर्ट ब्रेक करके नीचे आ चुका है, जो कि 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। तो रिजल्ट भी बढ़िया है। रिजल्ट के हिसाब से अगर हम देखते हैं, यहाँ पे स्टॉक जिस हिसाब से चल रहा है, यहाँ पे ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है। अगर हम देखते हैं स्टॉक का यहाँ पे सपोर्ट लेके निकल चुका है, ठीक है। अगर फिर भी हमने तो ऑलरेडी पहले से पोजीशन बना के बैठे हुए हैं, मैंने आपको तो बताया भी था इस इस जगह में कहीं पे हम लोग ने पोजीशन बनाए हैं, तो मैंने वीडियो भी एक बार बनाया था जब चैनल स्टार्ट हुआ था, आपने अगर देखा होगा ज़रूर ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। तो ये स्टॉक में ऑलरेडी हमने पोजीशन बना के बैठे हुए हैं, लेकिन अगर आपने पोजीशन बनाना चाहते हैं ये स्टॉक में एक swing trade का एक अपॉर्चुनिटी नज़र आ रहा है। अगर इस स्टॉक में आप अगर पोजीशन बनाएंगे तो इसी लेवल पे, करंट लेवल पे अगर बना के भी चलते हैं, अगर यहाँ पे इस लेवल तक लेके चलते हैं जहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस लेवल तक अगर लेके चलते हैं थर्टी फाइव परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। अगर आप फिर भी अगर यहाँ पे नेक्स्ट लेवल तक अगर लेके चलते हैं, यहाँ पे यहाँ से अगर नेक्स्ट रेजिस्टेंस तक लेके चलते हैं फोर्टी टू परसेंटेज का गेन मिल सकता है। लेकिन फ्रेंड्स कोई भी एक बाय कर रहे हैं ना स्टॉक को, एक बार बराबर समझ लीजिए कि मैं कौन सा स्टॉक किस चीज़ के लिए बोल रहा हूँ। ये स्टॉक फ्रेंड्स मैं बोल रहा हूँ swing trade के लिए। ये स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए लेके नहीं चल सकते हैं। मैं आपको बोला हूँ ये स्टॉक जो बोल रहा हूँ ये swing trade है, swing trade के लिए लेके चलिए, ठीक है। क्योंकि जब तक बैंक का फंडामेंटली जब क्लियर नहीं होके जब तक एक बढ़िया सा चार्ट पैटर्न नहीं बन जाए तब तक इसी में हम swing trade करते रहेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये स्टॉक खराब हो गया, ये हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे swing trade का एक अपॉर्चुनिटी बढ़िया सा नजर आ रहा है। अगर इस स्टॉक में आप अगर पोजीशन बना के अगर इस लेवल पे अगर बाई करके चलेंगे, इस लेवल पे बाई करके चल सकते हैं, जो कि एक 48 का लेवल है, ठीक है। काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है, देखिए कितना दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है। अगर फिर भी हमने पोजीशन बना के बैठे हुए हैं तो देखिए हम भी कितना दिन से यहाँ पे हमारा भी ये यहाँ पे का, काफ़ी दिन हो चुका है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर आपको पोजीशन बनाना है तो पोजीशन बना के चल सकते हैं। आपको जो टारगेट लेना है ना फ्रेंड्स, ये टारगेट तक आप ज़रूर रख लीजिए, जो कि आपको 65 का टारगेट तक अगर आप रखते हैं स्टॉक को, यहाँ पे आपको एक 35 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। मेरे हिसाब से ये स्टॉक आपको थ्री मंथ्स में भी ये टारगेट अचीव हो सकता है। ऐसा हो सकता है थ्री मंथ से सिक्स मंथ्स भी हो जाए, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि थ्री मंथ्स बोला है तो थ्री मंथ्स में हो जाएगा, ऐसा हो सकता है कि सिक्स मंथ्स भी हो जाए, ठीक है। ये स्टॉक में आपको ज़रूर प्रॉफिट आ सकता है। जिस हिसाब से यहाँ पे यहाँ पे जिस हिसाब से रिजल्ट दिख रहा है ना, रिजल्ट देखिए यहाँ पे 152 करोड़ का प्रॉफिट आया है। इसी हिसाब से लास्ट क्वार्टर में देखिए 100 करोड़ का प्रॉफिट था, प्रॉफिट बढ़िया सा प्रॉफिट आया जो कि लास्ट एक साल में हाईएस्ट प्रॉफिट है। लास्ट एक साल में क्या अगर देखेंगे लास्ट 12 क्वार्टर में भी क्या हाईएस्ट प्रॉफिट है, 152 करोड़ का हाईएस्ट प्रॉफिट भी पोस्ट किया है बैंक ने, ठीक है। तो यहाँ पे एक अच्छा सा अपॉर्चुनिटी नज़र आ रहा है, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ ये स्टॉक में बिल्कुल आप पोजीशन बना के चल सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि आप पोर्टफोलियो जरूर डाइवर्सिफिकेशन फ्रेंड्स रखिए। पोर्टफोलियो अगर डाइवर्सिफिकेशन नहीं रखेंगे, किसी एक स्टॉक में अगर ज़्यादा आपका वेटेज रख देंगे तो फिर कभी भी आप स्टॉक हो सकते हैं किसी भी स्टॉक में, किसी भी कंपनी में, <clears throat> ठीक है। पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखिए, बढ़िया सा गेन लेते जाइए। <clears throat> अगर हर एक स्टॉक में अगर थ्री परसेंट आप रखते हैं, हर एक स्टॉक में फाइव परसेंटेज का वेटेज देते हैं, आपके पोर्टफोलियो में ट्वेंटी stocks होता है, ठीक है। अगर आपका पोर्टफोलियो का साइज वन लाख है तो आप ट्वेंटी स्टॉक लेके रखिए, नहीं तो टेन स्टॉक लेके रखिए। ट्वेंटी स्टॉक तो ज़्यादा हो जाएगा वन लाख के लिए, तो टेन स्टॉक लेके रखिए। अगर आपका पोर्टफोलियो का साइज अगर फाइव लाख है तो उस हिसाब से आप ज़्यादा स्टॉक लेके रख सकते हैं। हर एक स्टॉक में twenty twenty thousand rupee investment करके चलिए, आपके पोर्टफोलियो में ट्वेंटी फाइव stocks आ सकता है। अगर आपका पोर्टफोलियो का साइज टेन लाख है तो आपका नंबर ऑफ स्टॉक ज़्यादा हो सकता है। अगर आपका पोर्टफोलियो का साइज ट्वेंटी लाख है तो आपको तो फिर हर एक मंथ में प्रॉफिट आएगा, ये तो गारंटेड है, हर एक मंथ में आपको प्रॉफिट आ सकता है। मैं क्यों बोल रहा हूँ, जिन्होंने प्लान किए हुए हैं फाइनेंशियली फ्रीडम पाने के लिए, तो ये सारा प्लानिंग करके अगर चलेंगे ना तो उनको फाइनेंशियली फ्रीडम जरूर अचीव हो सकता है। क्योंकि stock market से जो बोलते हैं ना कि गेन नहीं मिल पाता है कंटिन्यूसली, हाँ ये भी मैं मानता हूँ कि हर एक मंथ में आपको गेन नहीं आएगा, हर एक मंथ में नहीं, हर एक वीक में गेन नहीं आएगा, हर एक मंथ में भी कभी-कभी नहीं आता है। जैसे कि <clears throat> ऐसा कभी-कभी होता है वन वीक टू वीक आपको गेन नहीं मिलेगा, किसी भी टारगेट अचीव नहीं होगा आपका पोर्टफोलियो में, चाहे फिफ्टी स्टॉक हो चाहे सेवेंटी स्टॉक हो। कभी-कभी ऐसा मार्केट सिनारियो होता है तो आपको प्रॉफिट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप उसी स्टॉक में बने रहेंगे, काफ़ी सारा पोर्टफोलियो में, आपका पोर्टफोलियो में कम, कम से कम अगर फिफ्टी स्टॉक से ऐसा हो सकता है किसी भी मंथ में आपको एट, एट स्टॉक में आपका टारगेट अचीव हो, हो गया, तो नेक्स्ट स्टॉक में, नेक्स्ट किसी एक वीक में आपको मतलब बिल्कुल टारगेट अचीव नहीं होगा, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन अगर आप एवरेज निकालेंगे ना तो आपको जो इस साल में आपने टारगेट लिया हुआ है swing trade में, तो फिफ्टी को फिफ्टी स्टॉक में आपका टारगेट अचीव हो गया होगा, ऐसा हो सकता है। फाइव थ्री फाइव स्टॉक या तो फिर फोर स्टॉक में आप कभी भी कुछ स्टॉक में फंस सकते हैं, ठीक है ना। ये चीज़ को मानना पड़ेगा हमें, क्योंकि काफ़ी सारा स्टॉक होता है, का-, काफ़ी सारा कंपनी होता है, जब गिरता है वहाँ पे ऑपरेटर जब तक एंट्री नहीं लेते हैं तब तक वो स्टॉक टारगेट अचीव नहीं होता है। ऑपरेटर कभी-कभी वो भी थोड़ा सा कंसोलिडेशन में ले, ले जाते हैं, जब वो भगा के लेंगे ना उस टाइम पे एक हफ्ते दो हफ्ते में भी टारगेट अचीव हो जाएगा, ठीक है। तो आपको हमेशा पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन रखना है। तो डाइवर्सिफिकेशन रखेंगे ना तो कोई एक दो स्टॉक में आप फंस सकते हैं, लेकिन काफ़ी सारा स्टॉक का जो टारगेट है आपका अचीव हो जाएगा। सिक्स मंथ्स में हो जाएगा, कभी टू मंथ्स में हो जाएगा, कभी थ्री मंथ्स में हो जाएगा। काफ़ी सारा स्टॉक का टारगेट अचीव हो रहा है मेरे साथ में, मैंने भी आपको बहुत बार बताया हूँ। अदानी में मैंने भी प्रॉफिट लिया हूँ, जो कि टू थ्री सॉरी वन मंथ्स में प्रॉफिट लिया हूँ।
एस्कॉर्ट में भी लिया हूँ, काफ़ी सारा स्टॉक में मैंने प्रॉफिट लिया हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे काफ़ी सारा स्टॉक का प्रॉफिट आ चुका है मेरे अकाउंट में, तो उसी स्टॉक में फिर से इन्वेस्टमेंट करेंगे, अपॉर्चुनिटी की कोई कमी नहीं है। अभी देखिए मैं इसीलिए डेली डेली आपको वीडियो बना के बता रहा हूँ, आपके पास में हंड्रेड परसेंट अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, ठीक है। जिस टाइम पे आप अगर आएंगे तो आपका प्रॉफिट किसी भी स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग हो गया तो आप इमीडिएटली वीडियो देख लीजिए, जहाँ पे swing trade के लिए लेना है swing trade अपना हिसाब से आप ले लीजिए, जहाँ पे अच्छा सा गेन का अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, ठीक है, तो उसी हिसाब से आप वो स्टॉक में एंट्री ले लीजिए। लेकिन आपका पोर्टफोलियो में काफ़ी कुछ लार्ज कैप स्टॉक रखिए, कुछ स्मॉल कैप स्टॉक रखिए, जो कि आपका पोर्टफोलियो भी सेफ रहेगा, आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से अगर आप पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके रखेंगे आपको रिस्क भी इतना ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन अगर आप फाइनेंशियली फ्रीडम चाहते हैं तो आप थोड़ा सा खुद का भी एनालिसिस करना ज़रूरी है। उसको सीखने के लिए आपको कुछ पेमेंट वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, आप मेरा वीडियो जाके देख सकते हैं। यहाँ पे पोर्टफोलियो वाला जो वीडियो है उसको एक बार देख लीजिए। कल छुट्टी है तो उसी में पूरा <clears throat> ये सारा वीडियो देख लीजिए, संडे का दिन में छुट्टी है आज के दिन में, ये वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपको बराबर समझ में आ जाएगा कौन सा स्टॉक में कैसा पोजीशन लेना है, कितना अलॉटमेंट लेना है, आ, कितना इन्वेस्टमेंट करना है एक ही स्टॉक में, ठीक है। काफ़ी सारा वीडियो है जो कि स्टॉक सिलेक्शन हम कैसे करते हैं, तो वहाँ पे Screener में कैसे हम स्टॉक चूज करते हैं, वो सारा वीडियो पहले एक बार देख लीजिए। बढ़िया सा देखेंगे तो समझ में आएगा, तो stock market में बिल्कुल लॉस नहीं होगा, ठीक है। मैं चाहता हूँ आप खुद को एनालिसिस खुद कर लीजिए, उसी बेसिस पे किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, पेड कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं, खुद सीखिए, खुद आप बढ़िया से ट्रेड लीजिए, बढ़िया से प्रॉफिटेबल हो जाइए। फिर उसके बाद में ऐसा हो सकता है एक दिन आपको जॉब करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। जॉब अगर करेंगे भी तो अच्छा है, कोई बात नहीं, वहाँ से आपका सैलरी आता जाएगा, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी आपका चलता जाएगा, वो एक सही है। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है टू थ्री मंथ्स ऐसा भी हो सकता है मार्केट कंसोलिडेशन में अगर रहेगा आपको प्रॉफिट ना मिले तो वहाँ से तो एक इनकम तो आ रहा है ना आपका जॉब, जॉब में से, ठीक है। तो इसी हिसाब से आप करते जाइए, बढ़िया सा प्रॉफिट होते जाइए, तो लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा गेन कर सकते हैं। swing trade में ढाई साल में पोर्टफोलियो डबल हो सकता है, दो साल में डबल हो सकता है, ये जेन्युइन है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर होगा मार्केट कंसोलिडेशन रहेगा ढाई साल तीन, तीन साल में हो ही जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। पोर्टफोलियो को दो हिस्सा में डिवाइड कीजिए, दो पोर्टफोलियो बनाइए, एक लॉन्ग टर्म के लिए, एक एक swing trade के लिए, ठीक है। अगर आपके पास में एक ही अकाउंट है, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में और एक लिंक दिया हुआ है, तो लिंक से ओपन कर लीजिए अकाउंट। अकाउंट वगैरह ओपन कर लेंगे वहाँ से तो मेरे साथ जुड़े जुड़े रह सकते हैं। तो आप कुछ भी आपको पोर्टफोलियो कैसे क्या डिजाइन करना है तो आप पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा कि आपको कैसे पोर्टफोलियो बनाना है, कौन सा स्टॉक लेना है, क्या करना है, मैं ज़रूर आपको उसमें हेल्प कर सकता हूँ, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स। ये स्टॉक को आपको लेना है swing trade के लिए, ये long term, long term portfolio के लिए नहीं है। अभी आप करंट मार्केट प्राइस से बाई करके चल सकते हैं। आपका जो पहला टारगेट रहेगा 65.7 है, नेक्स्ट टारगेट जो रहेगा 70, ठीक है। इस लेवल पे आपको जरूर प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है क्योंकि ये swing trade stocks है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।